नमांकन फॉर्म खरीदने के लिए 10,000 रुपे के सिक्के रग दिये टेबल पर सिक्के देख निर्वाचन पदादिकारी हो गए अक्ये बक्के विदानसबा चुनाव में पृतियाशियों के तमाम अजीबों गरीब कारणामें सामने आते रहते हैं ऐसा ही एक कारणामा दत्या के सेवड़ा विदानसबा शेतर से आया है जहां एक निर्दलिय पृतियाशी ने लोग प्रियता के लिए एक ऐसा कारिक किया कि देख सब निर्वाचन पदादिकारी भी भोचक के रहे गए सेवड़ा विदानसबा से निर्दलिय चुनाब लड़ने की तैयारी कर रहे है रामकुमार गुपता दत्या कलेक्टर कारियाले में नामांकन फॉर्म लेने पहुचे नामांकर पत्र लेने के लिए निर्दारित राशी 10,000 रुपे जमा कराने होते हैं इसके लिए गुपता जी अपने साथ एक और दो रुपे के सिक्के लेकर कलेक्टरेट आफिस नामांकन फॉर्म लेने पहुचे और नामांकन फॉर्म देने के कर्मचारियों के सिक्के कठेर लगा दिया या आपको बता दे कि समानिवर के लिए नामांकन फॉर्म लेने के लिए 10,000 के राशी जमा करनी पड़ती है रामकुमार ने 10,000 के सिक्के करमचारियों के सामने रखे तो करमचारियों को सिक्के गिनने में पसीने छूड़ गए फॉर्म लेने वाली रामकुमार गुपता जो की विधाया के नाम से छेत्र में मश्यूर है वे इससे पहले भी विधान सभा और नगर पालिका का चुनाव लड़ चुके हैं गुपता जी का कहना है कि उनके पास नोट की नगदी नाशी नहीं है जंदा से सयोग और मेरी जो छोटी सी दुकान है उसकी विक्री से कुछ सिक्के आते हैं उनको पाँच साल से जोड रहा हूँ अब चुनाव लड़ना है इसलिए ये इकत्रित किये पैसे जो सिक्कों की रूप में है लाया हूँ थोड़ी सी जमीन अगर जुरूरत पड़ी तो इसको बेच कर चुनाव लड़ूंगा करमचारी बोले हमें तू फॉर्म देना ही पड़ेगा सिक्कों की गिंती पूरी हो जाएगी फिर हम नामांकन फॉर्म दे देंगे चिल्ड़ हम पांच-छाथ साल पेले से कर रहा है थे किराने की दुखान है हमाई नहीं विराक नहीं लेते हैं किराने तो बेचेते हैं सौद़ा लेते हैं पांच-पी को दस्की को बिंडल को माचे पैसे जो रजात अपने डवलाम भर रजात पे अब लड़ेंगे चुनाव के लाने एक बीजा है तो बाहरे बेंच को बिशार कर रहा है तो नहीं बेंच में तो गयती लेते हैं अब तो कौन में आजाते हैं कभूं पचास कभूं दोते हैं कभूं देट से अब किराने की दुकाने तो सब तरह तो गिराक आदे तो बिने अलग रखत जाती है अब गिराक नहीं देटो तो तुझे जई के लाने चुनाव के लाने हो जिए हमने की प्रेंगे में जमा करें